आमादमी पार्टी शराब घोटाले में अर्विन केजरिवाल का नाम आने पर एक नया दाव खेलने जा रही है आमादमी पार्टी इसे लेकर अब जनता के बीच जाने की तैयारी में है इसकी जानकारी आज आमादमी पार्टी ने खुद दी है दरसल आपने जानकारी दी कि शराब घोटाले में सीयम अर्विंद केजरीबाल की किरफतारी होती है तो उन्हें इस्तिफा देना चाहिए या नहीं इसे लेकर पार्टी डोर टो डोर केमपेंच चलाएगी ये केमपेंच शुकरबार यानि की एक दिसमबर से शुरू होगी इसमें पार्टी के कारेकरता जमीन पर जाकर जनता की राय जानेगे आपने कहा कि शराब गोटाले महरबिंद केजरीबाल की गरफतारी होती है तो उन्हें इस्तिफा देना चाहिए या नहीं इस पर दिल्ली की जनता गिराय जानने के लिए आम आदमी पार्टी एक दिसमबर से डो डोर केमपेंच चलाएगी आप ये कैमपेंच एक से बीस दिसमबर तक चलाएगी आपने आगे कहा कि ये कैमपेंच दिल्ली के सभी पोलिंग स्टेशन एरिया में चलाएगा इसके लिए एक पैमप्लेट भी तयार किया गया है साथ ही 21-24 दिसमबर तक दिल्ली की सभी वार्ट में जन संपर्क अभ्यान भी चलाएगा जिसमें वार्ट के सभी लोगों का अवहन किया जाएगा इस सभा में आपके सभी विधायक और पार्षद भी भाग लेंगे यहां भी इस्तिपे को लेकर जनता से राए ली जाएगी जानकारी दे दे कि इससे पहले पार्टी ने अपने विधायको पार्षदों और कारेकरताओं से इस बारे में राए ली थी जिसमें सभी ने एक सुर में कहा था कि अर्विन किद्रिवाल को इस्तिफा नहीं देना चाहिए अगर गरत्तारी होती है तो जेल से ही सरकार चलानी चाहिए